हेलो फ्रेंड्स, राजस्थान के लोक देवी देवता के डे ट्वेंटी एथ के क्वेश्चन स्टार्ट है। क्वेश्चन फ़र्स्ट है, अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? तो अलवर क्षेत्र की देवी के रूप में जिलाड़ी माता को मान्यता प्राप्त है। लटियाला माता जोधपुर से संबंधित है। क्वेश्चन सेकंड है, लोक देवता गोगा जी की समाधि <clears throat> गोगा मेड़ी राजस्थान के किस ज़िले में स्थित है? तो गोगा मेड़ी है हनुमानगढ़ ज़िले में। इसके साथ ही मैं आपसे पूछती हूँ कि गोगा जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? क्वेश्चन थर्ड है, लोक देवता गोगा जी किस शासक के समकालीन थे? तो गोगा जी का, गोगा जी ने युद्ध किया था, किससे किया था? महमूद गजनवी से। तो हम कह सकते हैं कि किसके समकालीन थे? महमूद गजनवी के। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, नेजा जम्मा रखिया किस स्थान लोक देवता से संबंधित है? देखो, रामदेव जी के ध्वजा नेजा कहलाता है, रामदेव जी का जागरण जम्मा कहलाता है और रामदेव जी के पुजारी रिखिया कहलाते हैं। तो ये सब किससे संबंधित है? रामदेव जी से। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में सम्मिलित है लोकदेवी और मुख्य मंदिर। तो कौन सा सही है इसमें से? आ, इसमें सही है आपका आई चौथ माता टोंक बिल्कुल गलत है, आई माता बिलाड़ा सही है, ए इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। जहार पीर जो है वो गोगा जी कहलाते हैं, शिव का अवतार तेजा जी, लक्ष्मण जी का अवतार पाबू जी और रामसा पीर रामदेव जी, यानी कि इसका राइट आंसर थर्ड है, तीन चार दो एक। क्वेश्चन सेवन है, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र स्थान बांसी तुगारी कहाँ स्थित है? तो बांसी तुगारी वैसे तो मैंने आपको करवा दिया था शायद, लेकिन अगर ये आ गया है तो बांसी तुगारी बूंदी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर एट है, बिट्ठू मेहा के रिवाले, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बिट्ठू मेहा के रिवाले में किसकी वीरता का वर्णन किया गया है? गोगा जी की वीरता का वर्णन बिट्ठू मेहा जी के रिवाले में किया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ब्राह्मणी माता का मंदिर कहाँ पे है? देखो ये शीतला माता का मंदिर चाकसू में है, चालू जो जयपुर नहीं है, चाकसू जयपुर है। और जीर्ण माता रेवासा सीकर है। सचिया माता जो है वो जोधपुर में है, ब्राह्मणी माता सोरसेन बारह में। क्वेश्चन नंबर टेन है, राजस्थान में किस स्थान का अन्नकूट महोत्सव लोकप्रिय है? तो अन्नकूट महोत्सव स्पेशली कृष्ण जी के लिए अन्नकूट महोत्सव किया जाता है कार्तिक मास में, तो श्रीनाथ जी राजसमंद इसका राइट आंसर है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना। आज अपन लोकदेवी देवता के 200 क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके हैं, तो अगर 10 क्वेश्चन रिपीट भी हुए हैं तो 190 क्वेश्चन कंप्लीट है।